नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल know your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं जीटीएल इंफ्रा के बारे में, क्योंकि जीटीएल इंफ्रा ने अपने सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट कर दिया है। तो चलिए देखते हैं कि ये अपने सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट में किस तरह के डेटा को प्रेजेंट किया है। और आज ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 10 नवंबर 2022 प्रेजेंट हो रहा है और अभी-अभी इन्होंने रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे जीटीएल इंफ्रा का डेटा लगा हुआ है और ये जो फिगर आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, लेकिन इसे हम करोड़ में कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो तीन सौ चौंसठ करोड़ सतहत्तर लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में तीन सौ बासठ करोड़ इकसठ लाख का, जबकि पिछले सितंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो तीन सौ छियासठ करोड़ तैंतालीस लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपैरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका जो टोटल इनकम है उसमें थोड़ा सा उछाल देखने को अवश्य मिला है, लेकिन वहीं पे अगर आप कंपैरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो इनका जो टोटल इनकम है उसमें गिरावट दर्ज हुई है। इसके अलावा अगर आप एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो जीटीएल इंफ्रा ने जो टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया इस क्वार्टर में वो छह सौ बेरासी करोड़ उनसठ लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में छह सौ बयालीस करोड़ तीस लाख का, जबकि पिछले सितंबर क्वार्टर में इन्होंने जो अपना एक्सपेंस पोस्ट किया था वो पाँच सौ तिहत्तर करोड़ पैंतालीस लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका जो एक्सपेंस है वो इंक्रीज किया है, लेकिन उस हिसाब से इनका जो टोटल इनकम है वो इंप्रूवमेंट यहाँ पे नहीं दिखाई है। इसके अलावा अगर आप ईयर ऑन ईयर भी कंपेरिजन करेंगे तो इनका जो एक्सपेंस है वो यहाँ पे बढ़ते हुए दिखा है। तो इनका जो एक्सपेंस है उस हिसाब से इनका जो इनकम है वो इंप्रूवमेंट नहीं दिखा रही है। इसके अलावा अगर इसके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, it means इस कंपनी को इस बार कितना शुद्ध लाभ हुआ है, तो फ्रेंड इस बार भी कंपनी को बहुत बड़ा लॉस देखने को मिला है और कंपनी को तीन सौ सत्रह करोड़ बिरासी लाख का लॉस हुआ इस क्वार्टर में, जबकि पिछले क्वार्टर में दो सौ उनासी करोड़ उनसठ लाख का लॉस था, जबकि पिछले सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी को दो सौ सात करोड़ दो लाख का बहुत बड़ा लॉस उठाना पड़ा था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो लॉस है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर वो बढ़ते हुए जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप कह सकते हैं कि इस बार इनका जो रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है वो बहुत ही बेकार है और ये रिजल्ट इस कंपनी के लिए अच्छा नहीं है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।